इस वक्त में साथ मौझूद है दमजूर से बीजेपी कमिदवार राजीब बनजी राजीब जी पिछला चुनाफ टीमसी से इस बार बीजेपी से क्या कुछ बदल गया है देखिए दल बदले पताका के रंग बदले राजीब बनजी का कोई बदल नहीं है दमजूर में ये मैं सबसी बड़िया जानता हूं ये मेरे लिए बदानसावा चेत्र है ये मेरे लिए मेरा परिवार है तो smo परिवार में मैं वापस है हूं व परीवार में मैं हून और मेरा डॉमजूर चेत्रे के आम जनता इसमें खुश है सब चाते है कि मैं यहीं रहू और मैं यहीं हूँ इसलिए मुझे कोई चिंता करने कारण नहीं है डॉमजूर के जनता मुझे पूरा विश्वास है उमीद है कि वो लोग दो हाथ भर के हम को आशिर बात करें अगर जीट ट्यमसी के है तो हरने का पहले उन्होंने हर सिकार क्यूं कर रहे है बार बार इवीम को दोज दे रहे हैं हम लोग को गोड़ने नहीं दे रहे कहीं आप देखे आज प्रसंत किशर का ओडियो टेप भी फांस हुआ है उन्होंने खुदी बोल रहे कि मोदी जी का पॉपुलरिटी में तेरो मुल्क खड़ा होई नहीं सकता पावार में बीजेपी आई रहा है कोई रोक ही नहीं है अरे जान का खत्रा तो है इस महाल में हम लोग को है जिस तरह से हमको पत्थर से मारा या रहा है रोड उठाए आ रहा है जिस तरह से मेरा प्रचार को मकड़ा में रुखा या रहा है डिल छोड़ रहा है घेर ले रहा है तो यह तो खत्रा हम लोग है तो हम लोग चिंता कर रहे उन्होंने सीएम है उनको क्या खत्र है अब प्रशान के शुर्ण का सिक्रिया उन्होंने तो यह विद्वा किया था कि तीन अंग को में पहुंच नहीं पहेंगे आप देख लीजे दूसरा चैनल में में यहां बोले चैलेंज करके क्योंकि मैंने भी जब त्रिनों मुल कंग्रेस में थे बहुत थाइम प्रसांद की सर के साथ बैटे थे मेरा भी कुछ बखकला पुबा था मैंने उस त्रेम मेरा भी कुछ लॉजिक दिये थे और मैं उसी दिन भी बोले थे वह सबासे कि भला ही कु चीकी यहां सरकार बनाएंगे और हम लोग की काम करेंगे आम जनत अम लोग cięओं और भरोसा कर रहा हैं जीद का सरकार बनाएंगे और अपने जीद पूरी तरीके तेंस राजीव पार्शनी बनर्दी जो की ममता अबचले जी जो बातें कर रही हैं यह वह भी दिखा ह हाए आपको रखे आगे